हम बात कर रहे हैं राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे Tej Pratap Yadav की। Tej Pratap Yadav patna से निकले थे Ranchi के लिए। बताया जा रहा था कि Tej Pratap Yadav राजद सुप्रीमो और अपने पिता लालू प्रसाद यादव से मुलाकात के लिए Ranchi जा रहे हैं, लेकिन इस दौरान Jehanabad पहुंचते ही उनके साथ एक दुखद घटना हुई। Tej Pratap Yadav की तबीयत अचानक बिगड़ गई। जानकारी मिली कि Tej Pratap Yadav को पेट में दर्द की शिकायत थी, जिसके बाद वो Jehanabad के एक होटल में रुके और वहां पर आराम करने लगे। इस दौरान तेज प्रताप को देखने के लिए डॉक्टरों की टीम वहां पहुंची। डॉक्टरों की टीम ने जांच किया, विश्लेषण किया Tej Pratap Yadav के तबीयत का। जांच के बाद पता चला कि Tej Pratap Yadav का जो बीपी लेवल है वो काफी फ्लक्चुएट कर रहा है। उनका Blood Pressure लो होने के कारण उनको परेशानी हो रही है, जिसके बाद उनको पेट में दर्द की शिकायत थी। डॉक्टरों ने यह भी कहा कि तनाव नहीं लेना है और आराम करने की उनको सलाह दी गई। हालांकि Tej Pratap Yadav आज सुबह सुबह रवाना हो चुके हैं Ranchi के लिए। बताया जा रहा है कि आज वो राजद सुप्रीमो और अपने पिता लालू प्रसाद यादव से मुलाकात करेंगे। ये वही Tej Pratap Yadav हैं जो तलाक की अर्जी डालने के बाद अपने पिता से मिलने के लिए Ranchi रिम्स गए थे, लेकिन मुलाकात के बाद काफी नाराज हो गए थे और वहां से निकल गए थे। अब एक बार फिर से माना जा रहा है कि तेज प्रताप Lalu Yadav से मुलाकात करने के बाद बिहार में आने वाले लोकसभा चुनाव जो कि 2019 में होने हैं और 2020 के विधानसभा चुनाव पर रणनीति तय करेंगे। इससे पहले जो नज़ारा patna के राजद कार्यालय में देखने को मिला वो आपसे छिपा नहीं है। Tej Pratap Yadav अचानक patna के राजद कार्यालय में एंट्री लेते हैं और वो लालू प्रसाद यादव की कुर्सी पर बैठकर वहां से मीडिया को संबोधित करते हैं। Tej Pratap Yadav ने मीडिया से साफ-साफ कहा कि अब जो है कि महाभारत के तर्ज पर बिहार में चुनाव लड़ा जाएगा और वो बीजेपी और आरएसएस को खदेड़ने का काम करेंगे। Tej Pratap Yadav की एंट्री से यह भी माना जा रहा था कि एक बार फिर से राजनीतिक रूप से तेज प्रताप सक्रिय हो गए हैं। यही वजह है कि Tej Pratap Yadav अचानक राजद कार्यालय में मीटिंग करने के लिए पहुंच गए। तेज प्रताप ने मीडिया को संबोधित करने के बाद राजद के युवा नेताओं से मुलाकात थी। तक-, तकरीबन साढ़े तीन घंटे की ये मुलाकात रही, जिस दौरान लंबी बैठक चली। लंबी बैठक के बाद जब Tej Pratap Yadav निकले तो उन्होंने अपनी कार से भगवत गीता निकालते हुए लोगों को दिखाया और कहा कि अब इसी के तर्ज पर 2019 का लोकसभा चुनाव लड़ा जाएगा। हालांकि इस बीच जो खबर आ रही है कि Tej Pratap Yadav आज अपने पिता राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव से मुलाकात कर सकते हैं Ranchi में, लेकिन संशय बरकरार है क्योंकि तेज प्रताप को ये पहले से पता है कि शनिवार का दिन मुकर्रर किया जाता है Ranchi रिम्स प्रशासन की ओर से लालू प्रसाद से मिलने के लिए। पिछली बार विशन पटेल भी पहुंचे थे मुलाकात के लिए, वो भी शनिवार का ही दिन था। शनिवार को ही मुलाकाती जो है वो उनसे मुलाकात कर सकते हैं, जैसा कि आदेश उनको मिला हुआ है, क्योंकि लालू प्रसाद सिर्फ रिम्स में अपना इलाज ही नहीं करा रहे हैं, वो चारा घोटाला मामले में सजा याफ्ता भी हैं। तो कहीं ना कहीं देखने वाली बात होगी कि क्या Tej Pratap Yadav की लालू प्रसाद से मुलाकात हो पाती है या नहीं हो पाती है। फिलहाल तेज प्रताप Jehanabad से Ranchi के लिए निकल चुके हैं। हम आपको बिहार समेत देश दुनिया की तमाम खबरों से लगातार अपडेट रख रहे हैं। हमारे यूट्यूब चैनल पर जाइए, उसको सब्सक्राइब करिए, इसके साथ ही साथ उसको शेयर करना ना भूलें और हमारे फेसबुक पेज को भी ज़रूर लाइक करें ताकि आपको हर छोटी बड़ी खबरों से जुड़ी नोटिफिकेशंस मिलती रहें।